हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे चैनल INVESTMENT ke bazar पर। दोस्तों संडे का आज दिन है और सैटरडे के सेशन में यहाँ पर BHEL के शेयर में लगभग एक परसेंट का यहाँ पर फॉल देखने को मिला है। यहाँ पर ढाई रुपए गिरावट में शेयर क्लोज होता हुआ देखने को मिला है। बट कोई नहीं दोस्तों, जिस हिसाब से ऑलमोस्ट 196 के जोन से 226 के जोन अपने को काउंटर में देखने को मिले, डेफिनेटली छोटी मोटी प्रॉफिट बुकिंग यहाँ पर होती हुई देखने को मिली अपने को। लेकिन अब डेफिनेटली अगर यहाँ से शॉर्ट कवरिंग के मूड में शेयर आता है तो और अच्छा मोमेंटम बनता हुआ देखने को मिलेगा। प्लस दोस्तों कुछ ही दिनों में यहाँ पर अब बजट का भी अनाउंसमेंट होगा, इंटरिम बजट का, तो वहाँ पर अगर दोस्तों सरकारी कंपनी से रिलेटेड कुछ दोस्तों अनाउंसमेंट्स आती हुई देखने को मिलती है तो उसका इंपैक्ट डेफिनेटली यहाँ पर इन स्टॉक्स में पड़ता हुआ देखने को मिलेगा। एंड रही बात दोस्तों यहाँ पर स्टॉक की, तो बेसिकली अगर आप देखेंगे तो शुरुआत अच्छी हुई थी, लेकिन फिर जैसे दोस्तों मार्केट का डायरेक्शन चेंज हुआ वैसे दोस्तों BHEL का डायरेक्शन भी चेंज होता हुआ देखने को मिल गया। स्टॉक के अंदर दोस्तों लॉन्ग अनवाइंडिंग अपने को होती हुई देखने को मिली है, क्लियरली यहाँ पर आप पढ़ सकते हैं, मनी कंट्रोल एसेंशियल्स पर यहाँ पर आपको आता हुआ देखने को मिला है। एंड यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो अभी करीबन स्टॉक ढाई परसेंट नीचे ट्रेड कर रहा है अपने हाई से, तो डेफिनेटली करेक्शन हुआ है ढाई परसेंट का छोटा सा। बट यहाँ पर अभी भी अगर अपन पॉजिटिव मोमेंटम की बात करेंगे वो बनता हुआ देखने को मिल रहा है इस काउंटर के अंदर, क्योंकि अगर इंट्राडे लो से देखेंगे तो दो रुपये ऊपर स्टॉक ने क्लोजिंग करी है, तो मोमेंटम अगर कहेंगे तो मिड वाइज रहता हुआ देखने को मिला है। अगर अपन मार्केट की बात करेंगे तो पचास पॉइंट नीचे निफ्टी और ढाई सौ पॉइंट नीचे यहाँ पर सेंसेक्स रहता हुआ देखने को मिला है। लेकिन अगर मिड कैप इंडेक्स की बात करेंगे तो ये इंडेक्स में ढाई सौ पॉइंट्स की तेजी थी, तो definitely mid cap index out perform करता हुआ देखने को मिल रहा है। एंड डेफिनेटली जब भी मिड कैप आउट परफॉर्म करता है तो BHEL के शेयर में तेजी बनती हुई अपने को जरूर देखने को मिलती है। रही बात यहाँ पर स्टॉक की वॉल्यूम की, तो definitely due to long unwinding यहाँ पर वॉल्यूम में डिप देखने को मिला है। मात्र 25 मिलियन की वॉल्यूम यहाँ पर आती हुई देखने को मिली है ऑन एन एवरेज 60-70 मिलियन की वॉल्यूम के अकॉर्डिंग। तो ये डेफिनेटली दोस्तों थोड़ा सा नेगेटिव पड़ता हुआ देखने को मिला है। But as I earlier said, lows से दो रुपये ऊपर और हाई से अगर अपन देखेंगे तो हाई से छह रुपये नीचे स्टॉक ने क्लोजिंग करी है, तो मिड वाइज ही क्लोजिंग आती हुई देखने को मिली है। और यहाँ पर अगर अपन बात करेंगे स्टॉक के फिफ्टी वीक हाई की, तो टू ट्वेंटी फाइव फिफ्टी जो कि अपन स्टॉक ने कल ही हाई लगाया वही स्टॉक का fifty two week high touch होता हुआ देखने को मिला है। And all time high stock का तीन सौ नब्बे का है। तो अभी भी डेफिनेटली दोस्तों अगर यहाँ से अच्छे रिजल्ट्स आते हैं कंपनी के, अगर अपन रिजल्ट्स की बात करेंगे तो पिछले क्वार्टर में कंपनी का रेवेन्यू सिर्फ और सिर्फ पाँच हज़ार एक सौ पच्चीस करोड़ था। अगर यहाँ से रेवेन्यू दोस्तों बढ़ता है, अगर मान लीजिए दस हज़ार करोड़ का भी रेवेन्यू कंपनी पेश करती है, क्योंकि जिस हिसाब से यहाँ पर ऑर्डर्स की खबरें आती हुई देखने को मिली है, तो डेफिनेटली वो एक अच्छा इंडिकेशन है। हो सकता है दिसंबर क्वार्टर में कंपनी के वो शो ना करे, मार्च क्वार्टर में करता हुआ देखने को मिले, बट डेफिनेटली यहाँ से अगर दोस्तों रेवेन्यू अच्छा होता है और कंपनी I think पिछली बार लॉस में थी, लॉस से अगर प्रॉफिट में आती है तो वो डेफिनेटली बहुत अच्छा होगा। और बाजार पहले से ही दोस्तों यहाँ पर प्रॉफिट ही एक्सपेक्ट करके चल रहा होगा, जिस हिसाब से न्यूज़ आती हुई देखने को मिली है, डेफिनेटली अच्छे रिजल्ट्स अगर कंपनी डिलीवर करती है तो स्टॉक में और बढ़िया मोमेंटम बनता हुआ देखने को मिलेगा। नीचे में अगर आप देखेंगे तो बहुत कम रिस्क यहाँ पर रहता हुआ देखने को मिल रहा है। रही बात स्टॉक के सपोर्ट लेवल्स की, तो एज आई अर्लियर सेड नीचे में काफी कम रिस्क है, दो सौ पंद्रह का लेवल है जो कि I think so एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट लेवल है। अगर वो भी ब्रेक होता है तो नीचे में दोस्तों दो सौ पाँच, दो सौ छह रुपए की बहुत अच्छा जोन है, उस जोन से तो हमेशा रिकवरी बनती हुई देखने को मिलेगी। और I think so अगर डिप में मिले तो जरूर खरीदारी करके चले इस काउंटर में। और I think so अगर यहाँ से दोस्तों इंटरिम बजट के बाद एक और बजट आता हुआ देखने को मिलेगा आफ्टर रिजल्ट्स। अगर वहां पर भी दोस्तों अच्छे आप कह सकते हैं कि अनाउंसमेंट होते हुए देखने को मिले तो भेल का शेयर बहुत अच्छा शेयर साबित हो सकता है। और अगर आप लॉन्ग टर्म में देखेंगे तो 390 का शेयर नीचे आया है, 390 का अगर अपन लो देखेंगे तो तैंतीस या चौंतीस रुपये का लो स्टॉक ने लगाया और अभी स्टॉक लगभग दोस्तों वहां से 8 गुना होता हुआ देखने को मिल गया है। तो ये डेफिनेटली दोस्तों एक अच्छा इंडिकेशन है कि स्टॉक में रिवर्सल हो रहा है, रिकवरी आ रही है और इस हिसाब से ऑर्डर्स मिल रहे हैं। अभी एनएलसी से 15,000 करोड़ का ऑर्डर मिला था, ये स्टॉक अच्छा स्टॉक बनता हुआ देखने को मिलेगा। लॉन्ग टर्म में आप होल्ड करिए 5 साल, अच्छे रिटर्न्स आपको भेल का शेयर कमाकर दिखा देगा। रही बात सेंटिमेंट्स की, तो सेंटिमेंट्स यहाँ पर बुलिश है, 100% लोग बुलिश है, ट्रेंड स्टॉक का वेरी बुलिश है एंड यहाँ पर वॉल्यूम में थोड़ा सा अपने को डिप बनता हुआ देखने को मिल रहा है। बाकी स्टॉक अच्छा मोमेंटम है। अगर आपकी और भी कोई क्वेरी है तो जरूर आप कॉमेंट करके बता सकते हैं this video.